अब आतंक्यों के निशाने पर जम्मू रिजन आखर क्यों हैं यह भी बताएं के लिए कि उससे पहले आपको ग्राउंट कंडिशन बताते हैं दरसल पाकिस्तानी आतंक्यों के निशाने पर जम्मू कश्मीर घाटी नहीं बलकि शांत जम्मू रिजन है जब मूरीजन जहां से आतंकियों का दशकों पहले सफाया हो चुका था वहां आतंकिया फिर अपनी मौजूदगी दर्च कराने की कोशिश कर रहे हैं इतना ही नहीं दहशत गर्दों ने न केवल जगह के लिहास से अपना टार्गेर बदला बलकि दहशत पहलाने लोगों की जान लेने के तरीके भी बदल लिए आतंकिया पीठ पीछे से हमला करते हैं और फिर अचानक जंगल में गायब हो जाते हैं घरे जंगलों में चुप जाना ताकि सुरक्षा बलों की गोलियों से बचा जा सके लेकिन सुरक्षा बलों से जादा अब इनके निशाने पर निहत्थी आम जनता धार में किस्तलों पर आने वाले शरत धालू है यानि आतंकियों की नई साजश नई रणनीती के साथ लेकिन चाहिए कश्मीर घाटी हो या जम्मू रीजन आतंकी आखिर कब तक अपनी खेर मनाएंगे भारती सेना ने भी जम्मू शेतर के लिहाद से अपनी रणनीती में बदलाव किया है जम्मू में भारती सेना की एक्टिवनेस से आतंकियों में जबरदस्त खौफ है इन्हें हर वक्त बुटफेड होने का डरसत आता रहता है दरसत जम्मू के अलाके में जैश की आतंकी एक्टिव हैं और ये ज़ादातर पाकिस्तानी है जैश का पैटर्न शुरू से ही फिदाईन हमलों का रहा है यानि जो आतंकी हमले को अंजाम देने आता है वो वापस जाने के मकसद से नहीं आता था लेकिन अब फिर पैटर्न बनला है तरीका बनला है नातंकियों ने यानि लेकिन अब जो आतंकी आ रहे हैं वो फिदाएं नहीं बलकि मार कर भागने के मकसद से भारत में पहुंचते हैं और वही करते भी हैं वो छुप जाते हैं जंगलों में जाकर अगर अगर हम पिछले करीब धाई महिनों के आकड़ों पर नज़र डालें तो 15 जुलाई को डोडा में हुए हमले में भारतिय सेना के एक अफसर सहे कुल चार जवान शहीद हो चुके हैं इससे पहले नज़राई को कठुगा में सेना के काफिले पर घात लगा कर हमला किया था इनिया आतक क्यों ने जिसमें पांच शैनिक सहीद हो गए थे और इसके लावा चार मई को भारतिय वाई सेना के ट्रक पर हमला कर आतक की भाग कड़े हुए थे जिसमें एक वाई सेनि अब अपने स्टेंडर्ड आपरेस्टिंग प्रोसीजर यानि S.O.P. में बदला उखरीगी यानि जैसे कश्मीर घाटी में किसी भी काफिले के मूवमेंट से पहले रोड ओपनिंग पार्टी यानि की आर ओपी चलती है उसी तरह जम्मू में भी किसी मूवमेंट से पहले रूप को सेनिटाइज किया जाएगा यानि हमलों की गुझाईश ना के बराबर हो जाएगी अब ये भी समझ लीजे आप कि आतंकियों ने आखिर जंगू कश्मीर रीजन को चुना क्यों दरसल जंगू का इलाका बहुत बड़ा है बहुत सारी जंगल है या इलाका घने ज जोटियों वाली पहाडियों से ये पूरा इलाका घिरा हुआ है और इसी का फायदा जो उठाते भी हैं पहाडियों पर उचाई पर च्छिपकर आतंकी सेना की मुवमेंट पर नजर रखते हैं और मौका लगते ही छुपकर जवानों पर हमला करते हैं और इसी तरह से अगर जनता और शुरद्धालू इसमें हिंदू एंगल भी है यानि आतंकीों कि निशाने पर धर्म विशेश के लोग भी हैं समझे कैसे पहला ये कि जम्मू में हिंदू की संख्या जादा है दूसरा जम्मू रीजन में बड़े हिंदू धर्मिक इस्थल भी है और इसी वजह से बड़ी संख्या में हिंदू समूदाय के जो धर्मिक परेटक हैं वो यहाँ पर पूरे देश भर से पहुंसते हैं और जब हिंदू शुरद्धालों को निशाना बनाया जाता है तो देश भर में चर्चा बाकी ऐसे आतंकी हमलों के मुकाबले कहीं जादा होती है विश्व घाटी का अगर हम फिर जिकर करें घाटी में जवान निशाने पर होते थे लोकल जो घाटी के नागरित थे उन्हें कम निशाना बनाते थे आतंकी बहुत रेयर अगर उन्हें लगे कि कोई उनकी मुक्वरी कर रहा है कि खबर सेना को दे रहा तब हो सकता है वो निशाने प बहुत का प्रेयर बनाते थे लेकिन जम्मू कश्मीर में या फिर जम्मू रीजन में जो तरीका आतंकी अबनार है वो बहुत अलग है बिलकुल अलग है और उनकी रणनीती से बहुत हद तक साब भी हो रही है यानि निशाने पर एक जाती समुदाय या कहें कि धर्म और इसका मकसद केवल जम्मू कश्मीर नहीं बलकि देश भर में बहुत जबर्दस चाचाएं चाहते हैं आतंकी पाकिस्तान को उसी के पाले पोसे आतंकवादी अब खून से लाल कर रहे हैं हमला करने वाले आतंकी ना तो इस खून देखते हैं और ना ही अस्पतार और सैन ने ठिकाने तो उनकी हिट लिस्ट में है पाकिस्तान को आतंक का ये नाग आए दिन डस्ता है और पाकिस्तान चाह कर भी कुछ नहीं कर पाता क्योंकि उसे पता है कि वो मूँ खोलेगा तो सच पूरी दुनिया को पता चलेगा पाकिस्तान में ये सब कहां हुआ? कब हुआ? कैसे हुआ? ये दिखाने से पहले आपको तहरीके तालिबान पाकिस्तान का ये वीडियो देखना बेहद जरूरी है अभी कुछी वक्त हुआ जब टीटीपी यानि तहरीके तालिबान पाकिस्तान की ओर से ये वीडियो जारी किया गया था घौर से देखिए सुरक्षाबलों के काफिले पर कैसे निशाना लगा रहे हैं टीटीपी के आतंग के जंगल के इलाके में शूट किये गया इस वीडियो में बताया गया है कि टीटीपी की मंद्शा क्या है टीटीपी को बता है कि जंगल के इस इलाके में पाक्षाबलों की गश्ट होने वाली है इसलिए पहले से ही आतंकी गट्टों में अपनी position लिये बेचे हैं जैसे ही काफिले की पहली गाड़ी पार होती है आतंकी ओर्टमे्टिक घथियारों से हमला शुरू कर देते हैं पहली गाड़ी के गुजरते ही दूसरी गाड़ी भी आतंकियों की range में आ जाती है और आतंकियों ने दूसरी गाड़ी पर भी हमला कर दिया ये वही TTP है जिसने पाकिस्तानी सरकार और पाकिस्तानी सेना की नाक में दम कर रखा है लेकिन असिम मुनीर TTP के इस इशारे को नहीं समझ पाए और एक बार फिर आतंकी पाकिस्तान में खून खराबा करने में खाम्याब हो गए अब देखिए कि पाकिस्तान के किस हिस्से को आतंकियों ने निशाना बना और जब दोनों और से बंदूके खामोश हुई तो हर तरफ तबाही के निशान थे जमीन पर पड़े हुए आतंकियों और पाक आर्मी के जवानों के एक शत विक्षत शव पड़े हुए थे पाक सेना के अफसर उन्हें आखिरी विदाई भी देने पहुँचे पाकिस्तानी सेना ने इस सातंक्वादी हमले के दोरान जो सैनिक मारे गए हैं उनकी तजवीरे भी जारी किये हैं इस सातंकी हमले में पाकिस्तान के आठ जवानों की मौत हुई है हमले के एक दिन तक पाकिस्तानी सेना ने चुप्टी साथे रखे फिर एक दिन बाद पाकिस्तानी सेना की मीडिया विंग आईस पियार ने कहा कि आतंक्वादियों ने 15 जुलाई के सुबा बन्नुख शावनी पर हमला किया लेकिन सुरक्षाबलों ने उनके परिसर में घुसने के प्रयास को विफल कर दिया परिसर में घुसने में विफल हो जाने के बाद आतंकियों ने विसकोटक से लादे वाहन को 56 परिसर की बाहरी दीबार में घुसा दिये